इस तरह से हम स्टील के बर्तन साफ करते हैं, बिल्कुल उसी आसान तरीके से तांबे और पीतल के बर्तन और सामान को साफ कर सकते हैं। अगर यकीन नहीं आता तो वीडियो पूरी जरूर देखिएगा। हम सबके घरों में तांबे और पीतल के बर्तन तो होते ही हैं। तांबे के बर्तन हम अपने पूजा घर में रखते हैं। तांबे के बर्तन में पानी भरकर भी रखते हैं पीने के लिए। हमें इन बर्तनों को किस तरह से चमकाना है और कैसे साफ करना है ये हमें नहीं मालूम होता, तो हम इन्हें रोज डिश क्लीनर से साफ करते हैं, लेकिन फिर भी ये काले पड़ जाते हैं। फिर हम इन्हें रगड़ रगड़ कर साफ करते हैं। लेकिन आज मैं आपको बताने जा रही हूँ बिना मेहनत के बर्तनों को कैसे साफ करें ताकि ये नए जैसे दिखे और हमें मेहनत भी कम करनी पड़े, ज़्यादा रगड़ना और घिसना ना पड़े। अक्सर हमारे घरों में तांबे के बर्तन तो होते ही हैं जो अपनी चमक खो देते हैं। कुछ बर्तन तो काफ़ी काले हो जाते हैं क्योंकि ज़्यादातर ये बर्तन पूजा के काम आते हैं या फिर त्योहारों के दिनों में हम इनको पूजा में इस्तेमाल करते हैं। और अंदर से तो आप देख सकते हैं काफ़ी रंग इनका बदल चुका है। लेकिन मैं आपको इतना आसान तरीका बताऊंगी, बस आप इन्हें बहुत जल्दी से साफ कर लेंगे। ये डेकोरेशन पीस पीतल का है और ये लोटा और ये जोत भी पीतल की है, इसे भी साफ करके दिखाऊंगी। ये तांबे का लोटा और प्लेट है, ये काफी गंदा हो गया है, ये भी बिना रगड़े और टाइम लगाए जल्दी से साफ हो जाएगा। ये देखिए, ये अंदर से भी कितने गंदे हो रखे हैं। लेकिन इस टाइम ये ट्रिक आपके बहुत काम आएगी। अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई तो आप इस ट्रिक को शेयर जरूर करिए ताकि और भी लोग इसका फायदा उठा सकें। एक बर्तन में लेंगे थोड़ा सा पानी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हम एक बर्तन में डालेंगे साइट्रिक एसिड एक से डेढ़ चम्मच। इसे हम अपनी किचन में भी इस्तेमाल करते हैं। इसे टाटरी और नींबू सत भी कहते हैं। और इसमें डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच नमक। ये वही सादा नमक है जिसे हम अपने घरों में इस्तेमाल करते हैं। बस हमें यहाँ पर ये दो चीज़ें ही लेनी है और कोई चीज़ नहीं लेनी है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। आप यहाँ पर अपने बर्तनों के हिसाब से पानी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर लगभग एक से डेढ़ गिलास पानी लिया है। आप ये वाला घोल अपने बर्तनों के हिसाब से बना लीजिएगा। इसे इस तरह से चम्मच से घोल लेंगे और इसमें डाल देंगे अपने जो भी बर्तन साफ करने हैं वह सब। आप देख रहे हैं इन गंदे बर्तनों को किस तरह से गंदी मैल जमी हुई है। ये बर्तन तो मैं रख कर भूल गई थी अपनी किचन की ऊपर वाली शेल्फ पर, जिस कारण से ये इतने गंदे हो गए हैं। बस इनको ऐसे ही इस पानी में डालेंगे। इन बर्तनों को इस तरह से डालने के बाद दो से तीन मिनट तक इस तरह से हाथ से चारों ओर घुमा देंगे और थोड़ा सा घोल इस ड्रम में भी डाल देंगे और इस घोल को अच्छे से घुमा देंगे, जिससे अंदर का कालापन है वो भी दूर हो जाएगा।
और इस घोल को घुमा देंगे, जिससे जो अंदर का कालापन है वो भी दूर हो जाएगा। जिन बर्तनों को अंदर से साफ करना है उसमें भी पानी भर देंगे। देखें, जिस तरह से हम पानी से धोते हैं, बस इस तरह से हम बर्तनों को और सामान को धोएंगे। ये जो मैल है वे धीरे-धीरे हटने लगी है, इनका कालापन हटने लगा है। ये देखें, जो पानी में डूबा हुआ बर्तन है उसका कालापन भी अपने आप हटने लगा है। इस तरह से सारी तरफ घोल लगा देंगे। देखते ही देखते ये एकदम साफ हो जाएंगे। देखें इस जोत को कैसी लग रही है, ऐसी लग रही है जैसे अभी-अभी मार्केट से लाए हैं। अगर आपके बर्तन ज़्यादा गंदे हैं तो आप चाहें तो कोई भी स्क्रबर लेकर इसे रगड़ कर साफ कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान और बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम मेहनत में साफ हो जाएंगे। हमें इन बर्तनों को और सामान को ना ज़्यादा रगड़ना है, ना ही कोई ज़्यादा मेहनत करनी है। बस इस घोल में इनको डुबो कर रखना है और थोड़ी ही देर में ये बर्तन और सामान एकदम चमक जाएंगे। देखिए हमारी ये प्लेट कितनी साफ हो गई है। आप इस जोत को भी देखिए, ये अंदर से भी एकदम साफ हो गई है और पीतल का सामान भी साफ हो रहा है। इस ड्रम में भी इस स्क्रब से इस घोल को लगा रही हूँ। इसे मैं रगड़ नहीं रही हूँ, सिर्फ पानी को लगा रही हूँ। अगर आप ज़्यादा बर्तन साफ कर रहे हैं या बड़े बर्तन साफ कर रहे हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा घोल बना सकते हैं। मुझे ये छोटे-छोटे बर्तन और सामान साफ करना था और ये ड्रम साफ करना था, तो मैंने ये घोल एक चम्मच से डेढ़ चम्मच का बनाया है। आप अपने बर्तनों के हिसाब से घोल बना सकते हैं। देखिए ये ड्रम भी अंदर और बाहर से एकदम चमक गया है, वो भी इतनी जल्दी। देखिए ये इस जगह से कितना गंदा हो रहा था और ये चारों तरफ से एकदम चमक गया है। मैं इन बर्तनों को अक्सर इस तरह से साफ करती हूँ क्योंकि घर में और भी काम होते हैं। ये साफ करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता और आसानी से साफ हो जाते हैं। कुछ बर्तनों को तो मैं किचन में रखकर भूल गई थी और आज उन्हें भी साफ कर रही हूँ। आपने देखा वे कितने गंदे हो रहे थे, आज इस पानी के घोल से वह भी साफ हो गए हैं। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये ट्रिक कैसी लगी। आप चाहें तो बर्तनों को सिंक में भी धो सकते हैं। मैं इस तरह आपको दिखा रही हूँ। देखें ये सारे बर्तन और सामान कितने साफ हो गए हैं। इन सभी बर्तनों और सामान को धोकर निकाल लेंगे। मैं आपको एक बात बोलूंगी, जब भी आप तांबे और पीतल के बर्तन और सामान को धोते हैं तो धोने के बाद इस तरह से कपड़े से पोंछ कर रखें। साफ पानी से धोने के बाद इस तरह से कपड़े से पोंछ लेंगे। पोंछ कर रखने के बाद बर्तन और सामान जल्दी से काले नहीं पड़ते। मैंने अच्छी तरह से इन्हें पोंछ लिया है। हमारे बर्तन और सामान चमक गए हैं और कोई भी नहीं कह सकता कि ये पुराने बर्तन और सामान हैं। बिना मेहनत किए, बिना रगड़े बहुत ही आसान तरीके से इनको साफ कर लिया है। त्योहार त्योहार नहीं लगते जब तक हम इन्हें पारंपरिक तरीके से साफ ना करें। हम पाठ पूजा और त्योहारों में पीतल और तांबे के बर्तनों का इस्तेमाल करते हैं, तो आप भी इस आसान ट्रिक से बर्तन और सामान को साफ करें। तांबे या पीतल के बर्तन कितने भी पुराने क्यों ना हो या रखे हुए ही क्यों ना हो, इन बर्तनों को बिना रगड़े भी हम साफ कर सकते हैं, वो भी सिर्फ दो से पाँच मिनट में।
उम्मीद करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब ज़रूर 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 करें। Thank you.